जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, राहु केतु के बाद नवग्रहों में छठे ग्रह शुक्र अब कर्क राशि से निकलकर सिंह राशि में जाएँगे। 28 सितंबर से शुक्र सिंह राशि में जाएँगे और 23 अक्टूबर तक यहीं स्थित रहेंगे। ये जो शुक्र का राशिपरिवर्तन है, ये लगभग 25-26 दिनों का है, यानी शुक्र लगभग एक महीने एक राशि में रहते हैं। और देखिए, किसी भी राशि का भाग्य उदय होगा तो उसके जीवन में शुक्र का बहुत महत्वपूर्ण असर होता है। ज्योतिष शास्त्र में शुक्र को भौतिक सुख सुविधाओं का कारक ग्रह माना गया है। नौकरी का, व्यापार का, सुख शांति का, दाम्पत्य जीवन का, प्रेम का कारक ग्रह माना गया है। शुक्र का ये राशिपरिवर्तन जो होगा, इसका हर राशि पर, हर व्यक्ति पर असर देखने को मिलेगा। लेकिन इस वीडियो में हम बात करेंगे उन छह राशियों की जिनके लिए शुक्र का ये गोचर बहुत अधिक लाभदायक रहेगा, क्योंकि शुक्र के इस राशिपरिवर्तन के द्वारा छह राशि वाले लोगों के भाग्य के द्वार खुलने वाले हैं। क्योंकि शुक्र ऐसी चीज़ों के कारक ग्रह हैं कि अगर व्यक्ति पर खुश हो जाएँ तो उसकी लग्जरी लाइफ बना देते हैं। तो उन्हीं छह राशियों की हम बात करेंगे जिनके लिए शुक्र बहुत अधिक फलदायी रहने वाले हैं। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और जुड़ जाएँ हमारे चैनल के साथ। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहली राशि की। उन छठे छह राशियों में सबसे जो पहली राशि है वो है मेष राशि। मेष राशि वाले लोगों के लिए शुक्र जो है पंचम भाव में गोचर करेंगे। प्रेम का भाव ये पंचम भाव कहलाता है और शुक्र खुद सौंदर्य प्रेम के कारक ग्रह हैं। प्रेम भाव का स्वामी प्रेम भाव में बैठने वाला है तो आपको कई तरह के बहुत अच्छे लाभ देगा। सबसे अच्छा जो लाभ देगा वो देगा आपके प्रेम संबंधों में। प्रेम संबंधों में बड़ी प्रगाढ़ता आएगी, एक दूसरे का सपोर्ट बना रहेगा, एक दूसरे के साथ अच्छा समय आप बिताएँगे, प्रेम परवान चढ़ेगा और प्रेम को आप प्रेम विवाह में भी बदल सकते हैं। इसके साथ आपके कार्यक्षेत्र में भी ये तरक्की देगा, कार्यक्षेत्र के लिए भी बहुत अच्छा ये रिजल्ट आपके लिए देने वाला रहेगा। वैवाहिक जीवन में आप इस दौरान आपका पार्टनर हर निर्णय पर आपका साथ देगा। वैवाहिक जीवन भी बहुत अच्छा इस दौरान रहेगा। इस दौरान आपका जो कुटुंब है, आपका जो परिवार है, उसमें आपकी सकारात्मक पहचान बन पाएगी। मित्रों के साथ बड़ा अच्छा समय व्यतीत आप करेंगे और विद्यार्थियों को भी अपने भविष्य के लिए एक नई दिशा मिलेगी, जिस दिशा में वो बढ़कर काम करेंगे। ये गोचर काल आपके जीवन साथी की उन्नति भी कराएगा, यानी आपका जीवन साथी भी अगर नौकरी करता है, व्यापार करता है, तो उसको अपने कार्यक्षेत्र में इस दौरान उन्नति देखने को मिलेगी। आपका रुतबा भी इस दौरान बढ़ेगा, जिससे परिवार भी, परिवार में खुशियां रहेंगी और आपका मन भी प्रसन्न रहेगा। तो मेष राशि के लोगों के लिए शुक्र का ये गोचर बहुत अच्छे रिजल्ट्स देगा।
दूसरी राशि की बात कर लेते हैं। दूसरी है मिथुन राशि। शुक्र का यह गोचर मिथुन राशि के लोगों के लिए बड़ी अच्छी खुशियाँ देने वाला है, बहुत अच्छे रिजल्ट्स देगा। और साथ ही घर की साज सज्जा के लिए ज़रूरी सामान की खरीदारी आप इस दौरान करेंगे, क्योंकि तीसरे भाव में यहाँ शुक्र आपके लिए जाएँगे, सिंह राशि में बैठेंगे, तीसरे भाव में शुक्र रहेंगे। कार्यक्षेत्र में आपके विचारों से आप उन्नति कर पाएंगे, जिससे हर तरफ आपका सम्मान बढ़ेगा, सराहनीय आप रहेंगे। अगर आप अपने पारिवारिक बिजनेस है आपका और आप उसकी तरफ कदम बढ़ाना चाहते हैं तो लोग आपकी बातों बातों को बड़ी गंभीरता से लेंगे। और ये जो आपका कदम होगा अपने पारिवारिक बिजनेस की तरफ, ये आर्थिक वृद्धि के लिए बड़े शुभ फल प्रदान करेगा। इसके साथ ही घर में मांगलिक कार्य होंगे, मांगलिक कार्यों के लिए कुछ सुझाव हो सकते हैं। अगर आप अविवाहित हैं तो विवाह के प्रस्ताव इस दौरान आ सकते हैं और यदि आपकी संतान अविवाहित है तो उनके लिए विवाह के प्रस्ताव आ सकते हैं। तो ये समय विवाह के बड़े अच्छे योग बना रहा है आपके लिए। विवाह में जो बाधाएं आ रही थी वो सभी बाधाएं अब आपकी दूर हो जाएंगी। अब तीसरी राशि की बात करते हैं तो वो है कर्क राशि। देखिए, शुक्र आपकी राशि से निकल रहे हैं और आपके दूसरे भाव में जा रहे हैं, धन भाव में, वाणी के भाव में, धर्म के भाव में। तो इस दौरान एक तो जो बिजनेसमैन हैं, जो व्यवसायी हैं, चाहे छोटे व्यवसायी हैं, बड़े व्यवसायी हैं, उनको बड़े अच्छे फल प्रदान होंगे। साथ ही आपके लिए यात्रा का योग भी बनेगा। शुक्र यात्रा के कारक ग्रह भी माने जाते हैं, तो बिजनेस के सिलसिले में यात्राएं इस दौरान करने को मिलेंगी जो शुभ फलदायी होंगी, अच्छे रिजल्ट्स देंगी। आय के नए साधन मिलने से मन प्रसन्न रहेगा, परिवार में सुख शांति का माहौल बना रहेगा। ये गोचर आपके अंदर कुछ रचनात्मक काम करने का मौका आपको दिला सकता है। अगर आपके अंदर कोई ऐसी क्रिएटिविटी है, ऐसी रचनात्मकता है तो उसको आप बाहर निकालेंगे, आपको बहुत अच्छे मौके मिलेंगे ऐसे कार्यों में। तकनीकी क्षेत्र में आपको सफलता मिलेगी। अगर आप तकनीकी क्षेत्र से जुड़े हैं तो वहाँ भी आपको सफलता मिलेगी। इन 25-26 दिनों के दौरान आप समाज में कुछ ऐसे कार्य करेंगे, कुछ भलाई के कार्य करेंगे जिसमें लोग भी आपको सपोर्ट करेंगे और जिससे आपका नाम भी होगा। इसके साथ ही अगर कोई बीमारी है, आप कोई किसी पुराने रोग से परेशान है तो उससे भी आपको मुक्ति मिलने वाली है, उससे भी आप मुक्त होने वाले हैं। अब बात करते हैं हम चौथी राशि की। चौथी राशि है सिंह राशि। सिंह राशि वाले लोगों के लिए शुक्र का ये गोचर सबसे अधिक बलशाली रहने वाला है, क्योंकि शुक्रदेव आप ही की लगन में विराजमान होने वाले हैं।
एक तो इस दौरान आपकी जो सामाजिक जीवन से संबंधित समस्याएँ थी उनका अंत हो जाएगा और आपको अपने जीवन में बेहतर, अपने जीवन को बेहतर बनाने के लिए कार्य आप इस दौरान करेंगे। काफ़ी दिनों से अगर आपके मन में छिपी हुई कुछ ऐसी इच्छाएँ थीं जो आप पूरी करना चाहते थे तो उनकी पूरी आप, पूर्ति आप कर पाएँगे। अध्यात्म का भी सहारा आपको मिलेगा, मानसिक तनाव को दूर कर पाएँगे, करियर को एक नई दिशा देंगे, आप अपने करियर को आगे लेकर जाएँगे जिससे आपको लाभ होगा। नौकरी करने वाले लोगों की आय में भी बढ़ोतरी देखने को मिलेगी और मित्रों का, मित्रों के साथ बड़ा आनंददायक समय आपका गुजरेगा। व्यक्तित्व निखरेगा, व्यक्तित्व में बड़ा ज़बरदस्त निखार आपको देखने को मिलेगा। एक आकर्षण आपके अंदर होगा जिससे लोगों के बीच में एक अच्छी छाप आप छोड़ जाएँगे। आपके व्यक्तित्व के लिए, आपके कार्यक्षेत्र के लिए, आपकी बुद्धिमत्ता के लिए बहुत अच्छा ये शुक्र का गोचर है। अपनी बुद्धि से आप बड़े अच्छे कार्य करेंगे और हर तरफ आपकी पूछ हो सकती है, ऐसा ये समय आपके लिए रह सकता है। पांचवी राशि तुला राशि। शुक्र के सिंह राशि में गोचर करने से तुला राशि के लोगों के लिए बहुत से सकारात्मक बदलाव होंगे। शुक्र जो है आपकी राशि के स्वामी भी हैं और इसके साथ ही आपके ग्यारहवें भाव में भी बैठ रहे हैं। आपके लग्न के स्वामी, आपके अष्टम भाव के स्वामी और आपके लाभ भाव में बैठेंगे। तो नौकरी पेशा से संबंधित जो समस्याएँ थी उनका अंत हो जाएगा। शत्रुओं को आप बुद्धि बल और वाणी से मित्र बना लेंगे, उनको भी आप परास्त कर देंगे, जिससे आपको भविष्य में लाभ मिलेगा। लव लाइफ में रोमांस बढ़ेगा। लव लाइफ में आपके लिए नई कुछ नए ही आयाम आप स्थापित कर पाएँगे और प्रेम जीवन, दाम्पत्य जीवन दोनों ही बहुत अच्छे रहेंगे। कई तरह की गूढ़ विद्याएँ सीखने की कोशिश आप करेंगे। इस 25-26 दिनों के गोचर काल में शुक्र के में आपके जीवन में बहुत बेहतर परिणाम आपको देखने को मिलेंगे। आपके ज्ञान में इजाफा होगा, आप अपने करियर को आगे बढ़ा पाएँगे, लाभ प्राप्त कर पाएँगे। नया स्टार्टअप शुरू करना चाहते हैं तो वो भी आप कर पाएँगे। बहुत अच्छे परिणाम आपके लिए जीवन में लेकर आएगा। अब छठी और अंतिम राशि कुंभ राशि। पारिवारिक जीवन के लिए बहुत बेहतरीन समय ये आपके लिए रहेगा। आपकी जो ऑफिस में काम, ऑफिस में साथ काम करने वाले लोग हैं, उनका सहयोग आपको मिलेगा। देखिए, आपके सप्तम भाव में है और सप्तम भाव साझेदारी का भाव, दाम्पत्य जीवन का भाव और दाम्पत्य सुख के ही कारक ग्रह ये माने जाते हैं, तो दाम्पत्य जीवन आपका बड़ा सुख में रहेगा। इसके साथ ही अगर आप खरीद फरोख्त का व्यापार करते हैं तो उनके लिए बहुत लाभदायक स्थितियां होंगी। कामकाज में बेहतरी आने से अधिकारियों की प्रशंसा मिलेगी। पारिवारिक जीवन बहुत बेहतरीन होगा। शादी की इच्छा अगर रखते हैं, अविवाहित आप हैं तो जातकों के लिए ये बहुत शुभ समय है विवाह संबंध में बंधने का। नए नए विवाह के प्रस्ताव आएंगे और अगर आप विवाहित हैं तो जीवन साथी के साथ बहुत अच्छा समय व्यतीत होगा। तो हर तरह से आपके जीवन को सुखमय बनाने का ये शुक्र यहाँ काम करने वाले हैं।
तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।